नमस्कार साथियों, तो आज है सेकेंड जून 2024। बात करेंगे इस वीडियो पे डिफेंस सेक्टर की दिग्गज कंपनी हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड यानी HAL की शेयर्स के बारे में, जिसके ऊपर लगातार मेरा खरीदारी करने का राय था। इवन आज भी मेरा राय एकदम सेम है। तो दोस्तों तैयार हो जाइए कल के लिए। एक तो पूरा बाजार में कल बहुत बड़ा तूफान आएगा और खास करके पीएसयू सेक्टर में स्पेसिफिकली अगर हम बात करें HAL की शेयर तो एक मुख्य शेयर है डिफेंस सेक्टर का। यहाँ पे अगर देखिए मेरा अनुमान सही रहा ना, कल मिनिमम पाँच से छः परसेंट ऊपर मूव करेगा ही करेगा, बस आप देख लेना, मार्क my word. तो फिलहाल देखिए लास्ट डे यानी शुक्रवार के दिन शेयर जो है ज़्यादातर समय नेगेटिव में था, बट क्लोजिंग दिया थोड़ा पॉजिटिव में आके पाँच हज़ार ग्यारह रुपये पे लगभग zero point seven zero percent तेज़ी के साथ। तो दोस्तों फ्राइडे बाजार क्लोज हो जाने के बाद से लेके अभी तक चार पांच इंपॉर्टेंट न्यूज़ आया जो कि आपके साथ मैं शेयर करूंगा सेम वीडियो पे। साथ ही साथ आपका आगे का रणनीति क्या हो सकता है, कौन सी लेवल पे इसको बाई करना चाहिए, कब तक बाई करना चाहिए, सब कुछ हम डिटेल में बात करेंगे। तो रिक्वेस्ट करूंगा आप सभी को प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप के पूरा अंत तक जरूर देखना। ओके, तो सबसे पहला न्यूज़ आप देख लीजिए, कल यानी सैटरडे का यानी फर्स्ट जून का न्यूज़ है। HAL eyes Argentinian deal for Prachand and L U H helicopter after Tejas setback. तो जो आपको याद होगा आज से लगभग छः सात महीने पुरानी बात है, मैं आपके साथ तब शेयर भी किया था कि HAL मतलब इंडिया और अर्जेंटीना के बीच में तेजस को लेके एक डील साइन होने वाला था, बट वहाँ पे देखिए एक्चुअल में देखा जाए इंडिया यानी HAL को सेटबैक मिला और ये डील देखिए सक्सेसफुली हो चुका है आपके एफ सिक्सटीन मतलब आपके यूएस के साथ। पर अभी HAL कोशिश कर रहा है इंडिया का जो दो इंपॉर्टेंट हेलीकॉप्टर है, अटैक हेलीकॉप्टर, एक हो गया आपका प्रचंड और दूसरा हो गया एल यू एच यानी लाइट यूटिलिटी हेलीकॉप्टर। ये दो दोस्तों हेलीकॉप्टर यहाँ पे बेच सकता है बहुत जल्द अर्जेंटीना को, ठीक है। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़। दूसरा न्यूज़ आप देख लीजिए, HAL achieve major milestone in AMCA stealth fighter development. अब इसका मतलब क्या, अब देखिए एमका जो कि एक फिफ्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट होने जा रहा है, जो कि इसके ऊपर काम चल रहा है। अब फिफ्थ जनरेशन एयरक्राफ्ट का ना एक बहुत इंपॉर्टेंट बोल सकते हो कि एडवांटेज ये होता है, ये स्टेल्थी होता है। स्टेल्थी मतलब जो दुश्मन की रडार उसके पकड़ में नहीं आता, ठीक है। तो इसका डिज़ाइन दोस्तों एकदम फाइनलाइज्ड हो चुका है, जो कि एकदम स्टेल्थी है, मतलब जो दुश्मन की रडार है वहाँ पे आपको मालूम ही नहीं चलेगा कि ये आ चुका है, मतलब जो प्लेन है वो आ चुका ऊपर से, ठीक है। तो ये बहुत मैं बोलूँगा यहाँ पे एडवांटेज है इस टाइप की एयरक्राफ्ट का। चाहे आप देख सकते हो एफ ट्वेंटी टू रैप्टर हो गया या सुखोई सू फिफ्टी सेवन हो गया, ये सारे स्टेल्थी यानी फाइव फिफ्थ जनरेशन एयरक्राफ्ट है। तीसरा न्यूज़ दोस्तों ये है, HAL earn mark six thousand crore for development of indigenous helicopter. अब देखिए प्रचंड हो या एल यू एच हो, ये तो ऑलरेडी देखिए बाजार में लॉन्च हो चुका है, I F S को लेके काम भी कर रहा है। एक बहुत इंपॉर्टेंट देखिए प्रोजेक्ट के ऊपर एक्चुअली HAL काम कर रहा है, ठीक है। ये जो हेलीकॉप्टर की प्रोजेक्ट है ना, जिसकी कीमत लगभग लगभग छः हज़ार करोड़ तक था। अब प्रॉब्लम ये था कि देखिए कंपनी के हाथ में उतना बजट नहीं था, कंपनी के साथ मतलब हाथ में सिर्फ सब सिर्फ चार हज़ार करोड़ का ही बजट था। अब कंपनी देखिए इस क्वार्टर में यानी क्वार्टर फोर में इतना बढ़िया प्रॉफिट जनरेट किया, वहाँ से दोस्तों कंपनी 2000 करोड़ ऐड कर लिया। मतलब कंपनी के हाथ में पहले बजट कितना था, 4000 करोड़, और कंपनी इस बार नेट प्रॉफिट कितना जनरेट किया पहले आप देख लीजिए चार हज़ार दो सौ बिरानवे करोड़। तो यहाँ से 2000 करोड़ ऐड करके टोटल दो टोटल जी यहाँ पे 6000 करोड़ की दोस्तों प्रोजेक्ट अभी इसके ऊपर काम करना शुरू कर देगा, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट मैं बोलूँगा प्रोजेक्ट है, बहुत ही फ्यूचरिस्टिक एक प्रोडक्ट है HAL द्वारा, ठीक है। तो ये कुछ न्यूज़ था। उसके साथ साथ ये न्यूज़ तो दोस्तों ऑलरेडी आपके साथ मैं शेयर किया ही था कि बहुत जल्दी ये डील भी फाइनलाइज्ड हो सकता है। HAL stock in focus as India fronts to begin talk for fifty thousand crore. जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे पाँच हज़ार करोड़ नहीं, पचास हज़ार crore Rafale marine fighter jet deal. अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि देखिए आज की डेट पे जो इंडिया यूज़ करते हैं ना राफेल फाइटर एयरक्राफ्ट, वो बेसिकली एयरफोर्स वर्जन है। एयरफोर्स वर्जन और जो नेवल वर्जन यानी जो नेवी यूज़ करते हैं उसमें थोड़ा सा अंतर होता है, कुछ ना कुछ यहाँ पे जो वहाँ पे प्रोडक्ट के अंदर कंपोनेंट अंतर होता है, ठीक है। तो अभी देखिए जो प्रेजेंट गवर्नमेंट की पॉलिसी एंड स्कीम्स के अकॉर्डिंग ना इंडिया ये ऑफर दिया डजल को, डजल मतलब जो राफेल बनाता है डजल एविएशन, उसको ऑफर दिया कि इंडिया में ही दोस्तों कोई कंपनी के साथ पार्टनरशिप के थ्रू ये इंडिया में ही मतलब made in Indian product manufacture करने का। अब देखिए है तो वही गिन चुन के एक ही कंपनी जो बनाता है फाइटर एयरक्राफ्ट, यानी यहाँ पे आप बोल सकते हो HAL का बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। ये डील अगर सक्सेसफुल हो गया, लगभग पचास हज़ार करोड़ का डील, कोई छोटा मोटा डील नहीं, ठीक है। तो कहीं ना कहीं देखा जाए न्यूज़ काफ़ी अच्छी है। अब देखिए बहुत सारे इन्वेस्टर्स ना मुझे अक्सर <laughs> पूछ रहा था कि सर ये सारे शेयर में अगर अपर सर्किट लगा कल कहाँ पे लगेगा, क्योंकि मुझे मैं भी समझता हूँ कि लोग बहुत एक्साइटेड है, मैं भी बहुत एक्साइटेड हूँ कल बाजार कब ओपन होगा। तो दोस्तों चलिए मैं आपको थोड़ा दिखा देता हूँ कि इसका जो शेयर के जो लिमिट है, अपर लिमिट और लोअर लिमिट कहाँ पे है। पहले तो आप देख लीजिए इसमें ट्वेंटी परसेंट की लिमिट नहीं है। यहाँ पे मैं आपको BSE के ऑफिशियल वेबसाइट में दिखा रहा हूँ, तो एक ही बात है, एन एस सी हो बी एस सी हो एक ही लगता है सर्किट, ठीक है। तो कल दोस्तों अगर आ, सर्किट लगा HAL की शेयर में दस परसेंट की अपर, जिसका चांस बहुत ज़्यादा है, तो लगभग पाँच हज़ार चार सौ पचहत्तर रुपये पे लग सकता है, एक बार नोट कर लीजिए। और नीचे की तरफ जो लोअर सर्किट है जिसका चांस ऑब्वियसली यहाँ पे नहीं है, तो फिर भी आप मैं आपको दिखाना चाहता हूँ चार हज़ार चार सौ अस्सी पे, मतलब दस दस परसेंट की सर्किट इसका लिमिट है कल के लिए, ठीक है। ऊपर से बात करें देखिए लास्ट डे यानी फ्राइडे के दिन कारोबार भी बहुत अच्छा था, शेयर में थोड़ा पॉजिटिव में क्लोजिंग भी हुआ। जैसे कि देखिए कल यानी सोमवार के लिए सात हज़ार से ज़्यादा शेयर अभी से अमाउंट लग चुका है। टोटल वॉल्यूम ट्रेड हुआ था थर्टी नाइन लैक्स के ऊपर, जिसमें डिलीवरेबल परसेंटेज देखने को मिला लगभग thirty nine point eight two percent, यानी करीब करीब फोर्टी परसेंट के आसपास डिलीवरी लास्ट डे देखने को मिला। बहुत अच्छी बात है। और ऑब्वियसली देखिए एक मेजर कंपनी डिफेंस सेक्टर होने के कारण I think कि कल शेयर में एक बहुत अच्छा जंप आपको दिखाई दे सकता है, ठीक है। तो दोस्तों इससे रिलेटेड अगर आपका कोई डाउट्स वगैरह कमेंट करके क्लियर कीजिए। ओके, तो जितने भी न्यूज़ था आपके साथ मैं शेयर कर लिया। अब बात करेंगे टेक्निकल चार्ट पैटर्न को बेस करके क्या आपका आगे का रणनीति हो सकता है HAL की शेयर को लेके।
तो दोस्तों अभी आपके सामने मैं ओपन कर लिया HAL की लास्ट तीन महीने की कैंडलस्टिक चार्ट पर। शुरुआत करेंगे एनालिसिस पर। उसके पहले दोस्तों अगर आपको वीडियो भी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना इस टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो हर रोज़ पाने के लिए। और आप सभी को दोस्तों मैं एक रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ आज रात की जो साढ़े दस की वीडियो आएगा जिसमें हम मार्केट प्रेडिक्शन वाला पार्ट, ये सारे पार्ट कवर करते हैं, उसको मिस मत करना, ठीक है। तो फिलहाल देखिए ओवरबॉट जोन पे तो है, पर I think ये मौका अभी भी है, because share देखिए जो अपना ऑल टाइम हाई टच किया था वहाँ से नॉर्मली अगर आप कैलकुलेट करेंगे चार से पाँच परसेंट डिस्काउंट रेट में आज भी मिल जाएगा। अब बात यह कि कल ओपन कहाँ पे होगा, because देखिए कल अगर सब कुछ ठीक ठाक रहा, मिनिमम इसमें तीन से चार परसेंट मेरे अनुमान के अनुसार तीन से चार परसेंट जो गैप ऑफ ओपनिंग इसमें दिखाई दे सकता है। तो ऐसे में क्या आपको परचेस करना सही रहेगा? तो देखिए इस केस में मैं बोलूँगा दो टाइप की ऑप्शन हो सकता है आपके लिए, वो इन्वेस्टर्स टू इन्वेस्टर्स वेरी करेगा। आप अगर बहुत ज़्यादा एग्रेसिव माइंडसेट के इन्वेस्टर्स हो तो ज़रूर जाइए, आपके अंदर उतना पेशेंस भी होना चाहिए कि शॉर्ट टर्म बेसिस में ना हम इन्वेस्ट कर रहे हैं, मतलब यहाँ पे एक साल दो साल तीन साल होल्ड करेंगे, ठीक है। तो अगर आपका पॉइंट ऑफ व्यू ये है तो ज़रूर जाइए, कोई दिक्कत नहीं है। बट इन केस आपका पॉइंट ऑफ व्यू ऐसा नहीं है कि ना चलो ठीक है इतना तेज़ी में शेयर ऑलरेडी भाग चुका है तो और भी ऊपर जाएगा, तब जब गिरावट होगा तब इन्वेस्ट करेंगे। अगर आप थोड़ा डिफेंसिव माइंडसेट का हो तो उस केस में मैं बोलूँगा वेट कर जाइए, शेयर को पैसे पहले चलने दीजिए, उसके बाद जब करेक्शन होगा तब इन्वेस्ट कीजिए, वो आपके ऊपर मैं छोड़ देता हूँ, ठीक है। फिलहाल के लिए बात करें शेयर देखिए पाँच हज़ार लास्ट कुछ टाइम से हमने देखा बहुत अच्छे से यहाँ पे होल्ड कर रहा है, सस्टेन कर रहा है अपने आप को, यानी यहाँ पे कहीं ना कहीं स्टेबल है शेयर, ठीक है। तो I think कि पाँच हज़ार के ऊपर कोई भी प्राइस में मिले आपको कल, चाहे पाँच हज़ार सौ हो सकता है, पाँच हज़ार पचास हो सकता है, पाँच हज़ार डेढ़ सौ हो सकता है, जरूर जाइए, go for it, but long term के लिए। मतलब शॉर्ट टर्म बेसिस में ऐसा नहीं कि मैं आज आपको बोल रहा हूँ मतलब दो महीने बाद घूम के आके बस सब सर, सर यहाँ पे तो कुछ भी नहीं हो रहा है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। मैं आपको बार बार बोलता हूँ कि यहाँ पे जो भी मैं आपको सजेशन दे रहा हूँ वो लॉन्ग टर्म की पॉइंट ऑफ व्यू से, लॉन्ग टर्म इन मिनिमम पाँच साल दस साल तक होल्ड करना पड़ेगा। और ऑब्वियसली बात है यहाँ पे फ़ायदा आपको बहुत मिलेगा। इसके पहले भी आपको फुल प्रैक्टिकली आपको एग्जाम्पल दिखाया था, क्योंकि देखिए IF का जो अभी आ, मतलब चल रहा है ना, मतलब जो इंडियन एयरफोर्स का जो पुराने स्क्वाड्रन्स हैं उसको हटाया जा रहा है, उसके जगह न्यू स्क्वाड्रन्स को ऐड किया जा रहा है। जैसे कि हाल ही में हमने क्या देखा कि एक पुराने स्क्वाड्रन्स आप याद करिए, देखिए जो मिग ट्वेंटी वन बाइसन, उसको हटा के आज के डेट में उसका जगह कौन लिया आप बताइए, तेजस मार्क वन है, है कि नहीं। सेम चीज़ अगर आप देखेंगे इसके बाद ना एक एक करके जो पुराने मॉडल था जैसे कि मिराज दो हज़ार हो गया, इसको वही हटा दिया जाएगा, उसके जगह कौन लेगा, मार्क टू जब आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद ऑब्वियसली एम का एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है, ठीक है। तो ये कहीं ना कहीं देखिए कंपनी के हाथ में काम तो आता जाएगा, कॉन्ट्रैक्ट मिलता जाएगा और कंपनी की शेयर जो है लगातार इंक्रीज होता जाएगा। तो बेसिकली बात यह कि कंपनी अच्छी कंपनी है, अगर जाना है तो लॉन्ग टर्म के लिए चाहिए, ठीक है। बोलिंजर बैंड को अगर हम नज़र में डालें तो आप देख ही सकते हो बोलिंजर बैंड का जो अपर बैंड है वो तो बहुत ही वाइड हो चुका है और ख़ास करके साढ़े पाँच हज़ार भी क्रॉस कर चुका है। तो मतलब अभी आप देख सकते हो यहाँ पे बहुत हद तक ऊपर जाने का चांस है, कल मिनिमम साढ़े पाँच हज़ार के आसपास पहुँच सकता है अगर सब कुछ ठीक ठाक रहा, मतलब अपर सर्किट इसमें लगने का कल पूरा पूरा चांस है। क्लियर हो चुका है।
बाकी दोस्तों वीडियो को खत्म करने से पहले अगर आपका कोई भी डाउट्स है, कोई भी शेयर्स के बारे में पूछना है, कोई टॉपिक के बारे में पूछना है, कमेंट करके बताइए। फिलहाल मैं इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।